हे वाट्सप गाइस मेरा नाम है जय और आप देख रहे हैं टेक्नोजू दोस्तों इस 2019 में जून के महीने में कुछ नए फोन साने वाले हैं उसमें से एक है सैमसंग M40 और मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं इस M40 की खासियत और आपको बताऊंगा कि क्या यह फो तो दोस्तों इस जून महीने में 11 तारिक को लांच हो रहा है सैमसंग M40 और यह फोन मुझे काफी अच्छा लगए इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वह काफी फोन से अलग है और यह फोन लॉंच होने के बाद सबको टेंशन आने वाला है क्योंकि लिए शाओमी है रियल्मी है और इन सब आसूस और यह सब बड़ी-बड़ी ब्रैंड से उनको भी प्रॉब्लम हो सकते हैं अपने फोन बेचन हैं जो ऐसा कह रहे हैं कि शायती है 4G और 6GB वेरियंट में देखने को मिल जाए लेकिन हाला कि यह कुछ भी अभी तक नहीं है और अगर मैं कुछ और बात करूं इसके स्प्रेसिफिकेशन की तो इसमें हमें ट्रिपल कैमरा देखने को मिल जाएंगे पीछे और मैं इसके अ Samsung Galaxy S10 में देखने को मिली थी जिसे हम पंच हॉल कैमरा पर नाम से भी जानते हैं यानि कि फ्रेंट में हमें फुल व्यू डिस्प्लेग मिलेगी और एक छोटा सा हॉल देखने को मिलेगा जहां पे लगा हुआ होगा एक कैमरा तो यह होगी इस फोन की डिजाइन और अगर मै से एक यह होगा और मैं अगर इसकी प्राइजिंग की बात करो तो Samsung से कह रहा है कि यह 20,000 से कम में यह फोन देखने को मिलेगा तो यह बहुत ही अच्छी बात है कि जो इन्फिनिटी ओ डिजाइन है वह हाल में बहुत ही महंगे फोन में आते थे लेकिन अब डाइरेक्ली 20, सिजर के कम क्या फोन में देखने को मिलेगी है इन्फिनिटी ओ डिजाइन तो एक काफी अच्छा लुक देगी अपने फोन को और इसमें हमें देखने को मिलेगी पांच ज्यार मिली आप पार की बैटरी और इसका जो फास्ट चार्ज सपोर्ट होगा इसमें और इसमें बहुती बड़ा कम बैक होगा इस तैमसंग के लिए यूंके लिए संजम संग बीच में खो गया था लेकिन समसंग जो गयन वहीं सीरी जिह निकाल रहा है काफी अच्छा काम कर रहा है तो अगर आपको डरत। आप कमेंट में बता सकते हैं तो बस आज की वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में मिलते हैं थैंक्स फॉर वाचिंग गाइस झाल, झाल झाल झाल